सो आमें एक टे बेसिक एप्लिकेशन तेरी गोड़ छेलाम जेखाने तीन टीप पेज थाकबे अबाउट, होम, और ब्लोग सो एक शाथ है आल टीपेज थाकबे जेरी मुलो तो होच्छे एक टी एरोर पेज जेखाने गेले 404 एरोर देखाबे सो जेस्ट राउटिंग मॉडियोल टे होच्छे कांफिगर कुरूँछी एकां थेके धरन जाखरन होम पेजे थाकबेए अबाउट आमें होम पेजेर कंपोनेंट टी लोट कुरिये ने बो इस इस होम कंपोनेंट जोदी आमार सर्वरे ने मेर पड़े स्लाश ब्लोग थाके ताहोले आमी ब्लोग कंपोनेंटी लोट करागो आमार जोदी अबाउट पेज थाके सोरी अबाउट राउटि केले आमा केशो कुर दे अबाउट कंपोनेंट एबाउट जोदी एई कोईटी राउटेर बाही दे अन्नो को थाओ जाए बाउन्नो कुने टी URL लेखे ताहोले एकटी एरोर पेज निये चोला जाबे सो टावल स्टार मीन इटीक्टी एरोर पेज सो आमी एखानेक डिकलेर करगो एरोर कंपोनेंट जोदी ब्लोग एबंग अबाउट बादे जोदी अन्नो कोणो पेज जाए ताहोले होच्छे एरोर कंपोनेंटी शोग करगो सो बेसिकली आम्रा एटी प्रिवयो देखते बाबो जोदी आम्रा एटी URL चला जाई लोकल होस्ट 4200 बनें and 200 ऐटी होल्आ यही引िल होमपेज जैनी आशछे आम्रेज जोदी आपोट पेज जैनी जाच्छे and ब्लोग जोदी लेखी and ब्लोग पेजेनी जाच्छे याख़न आम्रेज जोदी अन्नो कोणो लाउट लेह खैस्ट मीडा लेहेज जोए ब्लोग slash something पाज ये कोनो ये कोम पेजे जाओ चेश्टा कोले आमा के एरोर router टीशो कुरबे ये एप्लिकेशन टी आशोले कीभाब आम रहा होन Netlify एडेपलाई कुरबो ये इखां थे के जास्ट आमाने कोथमे आप्लिकेशन टी बिल कुर नी बो आप्लिकेशन टी बिल कुर पर Netlify एर एक टी routing कॉन्फिगर कुरता होबे आमा पुषमे Netlify ए चला जाबो Netlify Deployment पेजे इखांने देख्ते पाच्छे एखांने आवा Netlify एकांट लेटे आम अब अने कोलो साइट तेरी करा आछे एखां थेके एकटी option आछे चीठी होच्छे Deploy आमें एखां थेके Site से चला जाबो Add New Site Deploy Manually एखांने क्लिक कोरबो एखांने ड्राग अन ड्रॉप कोरली एखां थेके Deploy कोते पारबो आम रागे आमांदर फाइल गुल रेडी कोरे फेली आगेस एकटी बिल्ट कॉम्प्लीट होए जाबे कुबी शिश्यम माई लागार कॉथा ना आमा तेर अप्लिकेशन ते बिल्ट कोरा कॉम्प्लीट होए छे आमा देखते पाच्छे एकटी इस्ट नामें नोतुन फोल्ड़ा रेशे छे जीतर वीतर हे आमारे अप्लिकेशन नेम राउटिंग अप एर मोद देखी छो फाइल देखे छे तो आमी राउटिंग अपर आमाऊस रेक्खे राइट माऊस क्लिक कोरे एक नातुन फाइल तो भी कोरो जीतर होँए नेतलिफाई.toml सो एटी बिसिकली होच्छे एक्टी नियक्लिफायर configuration file तो एखाने चेरी थाकबे आम अल्रेधी कोड कोरी लिखे छी तो एकोड ती जस्ट कोपी-पेस्ट कोरबो सो एखाने बोल छे redirect from somewhere to somewhere सो एटा बिसिकली होच्छे एक्टी redirection rule जिखाने होच्छे जोदी कोणो URL जाए शेडम बैसिकली index.html ए सब गुलोई redirect कोड़ा होच्छे जोखन URL ती redirect कोड़ा होच्छे index.html मुलत होच्छे अंगुलर के redirect कोड़ा होच्छे एखाने reveal in explorer एक्स्प्लोर एक्लिक कोरबो जाते कोरे आमी होच्छे आमार फॉल्डर टे देखते पाई भीतोर आमार फाइल गुलो आछे आमी वन स्टेप बैक कोले आमार अप्लिकेशन दी नाम देखते बाबो एर पर आमी netlify चला जाबो आमार फाइल मैनेजर टी ओपेन कोरे आमी जस्ट ड्राइग अन ड्रॉप कोरे इखाने छेरे दीबो that's it angular application दी डेपलोई होच्छे आमार फाइल गुल आप्लोड होच्छे देन आमाके अल्लेडी देखते बाच्छेन production deploys अल्लेडी पाब्लिश होए छे to 35 AM मात्रोई होलो आमके अक्टे URL दीये अच्छे आमेहने क्लिक कोलो सरस्फी URL देखते बाबो आमें जुद्धि ट्राइग गोरी आमार डावटीं टे ठीका सिकीना चेक करो जुन्नो slash about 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 काच कोर्छे slash blog ब्लोग काच कोर्छे आमेहन जुद्धि ट्राइग कोरी आधर रावट्स लाइक ASDF यह कुम कोना रावट नहीं यह रोट्टी काच कोच्छे यही फाबेही मोलो तो आप नेटलिफाइए अंगुलर अप्लिकेशन टेपलाइग कोट्थाए आपनी जुदि कुनो फाबेह अंगुलर यह ए अप्लिकेशन नेर। यह यह रोट्टी चेंज कोट्था चाल नेटलिफाइएर इखान थेके हुछ छे डॉमेएन सेटिंस से क्लिक कोरबाँ डॉमेएन सेटिंस से क्लिक कोरबेहन इखाने तेक बेंची Custom Domain नमें एक्ट आप्शन आछे, शे खाने आपना एक्जिस्टिंग URL ती दावाँ आछे, इखाने तेक आप्शन थेके Edit Site Name एक्लिक करार पर आपनी इस Site Name टी चेंज कोते बार बें, सब्बोस आमी एक्टे नाम दीछी Test Angular Deployment, ती एक्टे शेफ कोरलाम, इन इसेफ होये गालो, तब इती अबियसली उनीक होता होँए, जोदी अन्यों को URL बाभर कोरे ताहले आमी इती आर इसकोते पार बोना, आमी जरह हुन एती ती ख्लिक कोर गो, आमा के दैखाच्छे, अमारी अप्लिक आती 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 डिपलिया होँए, तो, त्सीजी, और थैक्टे तो, त्सीजी, अन्यों को मुछ वाचिंग,